Hello friends, welcome to previous papers with Akash. और मैं आपके लिए ला रहा हूँ CDS एग्ज़ाम 2017 का geography का पोर्शन, जिसमें इंडियन geography, वर्ल्ड geography पूछी गई है। क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा जीवमंडल संरक्षित क्षेत्र भारत में नहीं है? ऑप्शन में है अगस्तमलाई, नोकरेक, ग्रेट निकोबार, ग्रेट हिमालय। तो अगस्तमलाई ये बायोस्फीयर रिजर्व है, नोकरेक ये भी जीवमंडल संरक्षित क्षेत्र है, ग्रेट निकोबार ये भी है, लेकिन ग्रेट हिमालयन जो है वो एक नेशनल पार्क है, बायोस्फीयर रिजर्व नहीं है। ये देखिए, ये भारत का नक्शा है जिसमें दक्षिण पार्ट दिखाया गया है केरल और तमिलनाडु का। जो अगस्तमलाई है वो तमिलनाडु और केरल दोनों राज्यों में फैला हुआ है, जिसका सोलह सौ बहत्तर किलोमीटर का जो एरिया है वो तमिलनाडु में है और 1828 किलोमीटर स्क्वायर का एरिया केरला में है। 2016 में 2016 में इसे बायोस्फीयर रिजर्व का दर्जा दिया गया यूनेस्को द्वारा। और ये है मेघ नौक अब बात करते हैं नौकरेक की। नौकरेक जो है बायोस्फीयर रिजर्व वो मेघालय में है और इसे यूनेस्को द्वारा 2009 में बायोस्फीयर का दर्जा दिया गया। बलपक्रम पार्क जो नेशनल पार्क है वो इससे मिला हुआ है। देखिए, इस पिक, इस फोटो में दिखाई दे रही है जो ये नक्शा है, ग्रीन कलर का जो पा, पार्ट है वो नौकरेक बायोस्फीयर रिजर्व का है। इसके वेस्ट में गारो हिल्स दिखाई दे रहे हैं और ग्रेट निकोबार, नक्शे नक्शे में आपको ग्रेट निकोबार दिख रहा है, छोटा सा बिल्कुल लास्ट नीचे नीचे ग्रेट निकोबार है। तो ग्रेट निकोबार में ग्रेट निकोबार नाम से ही बायोस्फीयर रिजर्व है, ग्रेट निकोबार नाम से ही बायोस्फीयर रिजर्व है। 2013 में यूनेस्को ने इसे भी बायोस्फीयर का दर्जा दिया था। और ये कैंपबेल खाड़ी और गैलेथी पार्क द्वारा नेश, ये दो नेशनल पार्कों से मिलकर बना है, कैंपबेल खाड़ी और गैलेथी पार्क। और ये फोटो है ग्रेट निकोबार द्वीप का, और इसमें जो ये हरा हरा पोर्शन है ये है ग्रेट निकोबार बायोस्फीयर रिजर्व, और ये लगभग पिचासी परसेंट भूमि पर इसके फैला हुआ है। इस द्वीप के पिचासी परसेंट भूमि पर फैला हुआ है ये रिजर्व। तो यहाँ ग्रेट हिमालयन जो है वो नहीं है, ये बायोस्फीयर रिजर्व नहीं है। तो ग्रेट हिमालयन जो है, ग्रेट हिमालयन को 2014 में यूनेस्को ने विश्व विरासत सूची में शामिल किया था, ना कि बायोस्फीयर रिजर्व में, विश्व विरासत सूची में इसे शामिल किया था। अगला क्वेश्चन है, भारतीय रेलवे के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? ये आपके सामने ऑप्शन है, थोड़ा आप अपना दिमाग लगाइए। संपूर्ण कोंकण तट पर भारतीय रेल का नेटवर्क विकसित हो चुका है। दूसरा ऑप्शन है, हिमालय क्षेत्र में रेलवे लाइनों की सघनता बहुत कम है। उत्तर भारत की मैदानी क्षेत्र में रेलवे का नेटवर्क सघन है। वर्तमान में भारत के पास विश्व का सबसे बड़ा रेलवे नेटवर्क है।
यहाँ यहाँ ये डी ऑप्शन है, डी ऑप्शन सही नहीं है। डी ऑप्शन जिसमें पूछा, जिसमें बताया गया है वर्तमान में भारत के पास विश्व का सबसे बड़ा रेलवे नेटवर्क है, तो भारत के पास सबसे बड़ा रेलवे नेटवर्क नहीं है और ये तीनों ऑप्शन सही हैं। संपूर्ण कोंकण तट पर भारतीय रेल का नेटवर्क विकसित हो चुका है। हिमालय क्षेत्र में रेलवे लाइनों की सघनता यानी डेंसिटी बहुत कम है क्योंकि वहाँ पर्वतीय एरिया है ज़्यादा। उत्तर भारत के मैदानी क्षेत्र में रेलवे का नेटवर्क बहुत सघन है क्योंकि वहाँ मैदानी क्षेत्र ज़्यादा है तो वहाँ सघनता ज़्यादा है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिए। भूमध्य सागरीय कृषि, इसके संबंध में निम्नलिखित में से कौन से कथन सही हैं और कौन से गलत हैं, ये आपको बताना है। तो पहला, तो आप इनको ध्यान दीजिए, इन पर सोचिए थोड़ा सा। भूमध्य सागरीय कृषि अति विशिष्ट वाणिज्यिक कृषि है। सेकंड ऑप्शन है यह सघन जीवन निर्वाह कृषि है जिसमें आर्द्र धान की खेती की प्रधानता है। फिर तीसरा बोल रहा है यह एक पुरातन जीवन निर्वाह कृषि है, प्राचीन तरी प्राचीनतम, और अंगूरोत्पादन जो है भूमध्य सागरीय क्षेत्र की एक विशेषता है। तो यहाँ देखिए कौन कौन से कथन यहाँ सही हैं। ऑप्शन में बोला गया है केवल एक, केवल दो और तीन, एक और चार, एक, तीन और चार। तो यहाँ पहला और चौथा ऑप्शन सही है, जबकि दूसरा और तीसरा गलत है। भूमध्य सागरीय कृषि जो है अति विशिष्ट वाणिज्यिक कृषि है और अंगूर उत्पादन जो है वो भूमध्य सागरीय क्षेत्र की एक विशेषता है और भूमध्य सागरीय क्षेत्र जो है वो वाणिज्यिक कृषि के लिए जाना जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, शीतकाल अयनांत के संबंध में कौन सा कथन सही है और कौन सा गलत है, ये आपको बताना है। तो शीतकालीन अयनांत, अयनांत को इंग्लिश में बोलते हैं सोलिस्टिस। पहला ऑप्शन है दक्षिणी ध्रुव पर 24 घंटे अंधेरा छाया रहता है, यह 21 जून को होता है। उत्तरी ध्रुव पर 24 घंटे अंधेरा छाया रहता है, या फिर सूर्य सूर्योच्च पर होता है। तो इसमें तीसरा ऑप्शन सही है, उत्तरी ध्रुव पर 24 घंटे अंधेरा छाया रहता है शीतकालीन अयनांत के टाइम में, उत्तरी ध्रुव पर 24 घंटा अंधेरा छाया रहता है। बाकी सब ये ऑप्शन सही नहीं है। अगला क्वेश्चन है, उष्णकटिबंधीय सदापर्णी वर्षावन जीवों, वनस्पति एवं प्राणियों की वृद्धि के लिए अनुकूल पर्यावरणीय अवस्थाएँ प्रदान करता है। इस संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो इस क्वेश्चन को आराम से समझिए, पढ़िए और फिर इसका जवाब दीजिए। इसके ऑप्शंस हैं, इसमें वर्ष भर भारी वर्षा होती है एवं उच्च तापमान बना रहता है। इस जीवोम यानी बायोम को मेगाथर्मल बायोम भी कहते हैं।
सदापर्णी वर्षा वन जीवोम जो है या बायोम 10 डिग्री नॉर्थ से लेकर 10 डिग्री साउथ अक्षांश के बीच फैला हुआ है। इस जीवोम का अधिकतम विकास मध्य एवं दक्षिण कैलिफोर्निया तथा अफ्रीका के उत्तम पश्चिमी तटीय क्षेत्र में हुआ है। थोड़ा सा दिमाग लगाइए, सोचिए इसका आंसर क्या हो सकता है। वीडियो को पॉज करके इसका आंसर दीजिए, क्वेश्चन पर विचार कीजिए। तो इसमें कथन पूछा है कौन सा सही नहीं है, तो डी, डी कथन सही नहीं है। इस जीवों का अधिकतम विकास मध्य एवं दक्षिण कैलिफोर्निया तथा अफ्रीका के उत्तर पश्चिमी तट क्षेत्रों में हुआ है, तो ये है सही नहीं है। अगले क्वेश्चन पूछा है, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो ये CDS में पूछे हुए ज्योग्राफी के क्वेश्चन है जो आपके बहुत सारे एग्जाम्स में काम आ सकते हैं और कहीं ना कहीं ये रिपीट होते ही रहते हैं ये क्वेश्चंस PCS एग्जाम्स में कहीं भी। चलिए क्वेश्चन को पढ़ते हैं। समुद्र के नीचे रिक्टर स्केल पर साढ़े सात से अधिक का जो भूकंप आने की घटना है उसे हम सुनामी लहरें कहते हैं। इस संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? ऑप्शन देखिए इसके। इसमें प्राय सशक्त लहरें उत्पन्न होती हैं। प्रशांत महासागरीय तट सुनामी लहरों के लिए अति सुभेद्य हैं। सुनामी लहरों को उच्च ऊर्जा ज्वारीय तरंगें या भूकंपीय तरंग सागर भी कह, सागर तरंगें भी कहते हैं। सुनामी एक लैटिन शब्द है। प्रश्न पर एक बार दोबारा से विचार कीजिए, अच्छे से पढ़िए वीडियो पॉज करके और फिर इसके ऑप्शनों पर भी विचार कीजिए। इसका सही आंसर है ऑप्शन डी। देखिए सुनामी जो है वो एक लैटिन शब्द नहीं है बल्कि एक जापानी शब्द है। सुनामी जो है लैटिन शब्द नहीं है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते बढ़ते हैं। वृष्टि प्रस्फोट यानी बादल फटना। देखिए हिंदी थोड़ी सी टफ है कि स... बादल फटने के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है, तो ये बताना है आपको। ऑप्शन है, फर्स्ट ऑप्शन बोल रहा है इसे बादल गरजने और बिजली चमकने के साथ स्थानीय रूप से अचानक आई बहुत भारी मूसलाधार वर्षा के रूप में परिभाषित किया गया है। ऐसा अधिकांशतः पहाड़ी क्षेत्रों में होता है। इसके परिणाम स्वरूप बहुत तीव्र वर्षा अर्थात कुछ ही घंटों में ढाई सौ एम एम से लेकर तीन सौ एम एम तक होती है। और चौथा ऑप्शन बोल रहा है ऐसा केवल दिन के समय में होता है। थोड़ा खुद से सोचिए इस क्वेश्चन को, एक बार वीडियो पॉज करके इसका आंसर बताइए, लगाइए। तो यहाँ ऑप्शन एक दो तीन सही है, चौथा सही नहीं है।
क्वेश्चन अगला है, एरिडोसॉल। एरिडोसॉल बोला है जो मृदा के प्रकारों में से एक है, इसके विषय में निम्नलिखित में कौन सा कथन सही नहीं है? एरिडोसॉल बोला जाता है मरुभूमि को। ऑप्शन में है वर्ष के अधिकांश समय में पौधों के लिए पानी की कमी, अत्यधिक जैव पदार्थ, गहराई पर कार्बोनेट का अधिक संचयन, गहरी चौड़ी दरारों का अभाव। इसमें पूछा है कौन सा ऑप्शन सही नहीं है, तो यहाँ बी ऑप्शन सही नहीं है। बी अत्यधिक जैव पदार्थ, यह सही नहीं है। मरुभूमि में जैव पदार्थों की मात्रा बहुत कम होती है और, और ऑप्शन ये सही है, बस ये बी वाला गलत है। चलिए अगला क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। जेट प्रवाह, जेट स्ट्रीम, जो एक ऊपरी स्तर की क्षोभमंडलीय तरंग है, उसके संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? ऑप्शन में दिया है यह उच्च वेग वायु का एक संकीर्ण बैंड है, यह 8 किलोमीटर से 15 किलोमीटर की ऊंचाई पर क्षोभ सीमा के निकट तरंग पथ का अनुसरण करता है, लंबी दूरियों पर जेट प्रवाहों में एक विशेष प्रकार की संतता होती है, ग्रीष्म काल में ध्रुवीय वाताग्र जेट अपना अधिकतम बल प्राप्त कर लेता है। तो वीडियो पॉज करके आप एक बार सोचिए इस प्रश्न के ऊपर और फिर आंसर दीजिए। इसमें कौन सा ऑप्शन सही नहीं है ये बताइए। क्वेश्चन में पूछा है ए, बी, सी या डी। तो डी सही नहीं है, डी ऑप्शन सही नहीं है। ग्रीष्म काल में ध्रुवीय वाताग्र जेट अपना अधिकतम बल प्राप्त कर लेता है, ये सही नहीं है। देखिए जो जेट स्ट्रीम है वो पश्चिम से पूर्व की ओर बहती हैं, पश्चिम से पूर्व की ओर बहती हैं। वायुमंडल में ये तेजी से बहने वाली या घूमने वाली धाराएँ हैं, हवा धाराएँ। और ऑप्शन सही है, यह उच्च वेग वायु का संकीर्ण बैंड है, बिल्कुल। यह 8 किलोमीटर से 15 किलोमीटर की ऊंचाई पर क्षोभ सीमा के निकट तरंग पथ का अनुसरण करता है। लंबी दूरियों पर जेट प्रवाहों में एक विशेष प्रकार की संतता होती है। बस ये डी ऑप्शन नहीं है इसका आंसर। चलिए बढ़ते हैं आगे अगले क्वेश्चन की तरफ। गल्फ स्ट्रीम के बारे में बोला गया है, अटलांटिक महासागर में एक ध्रुवाभिमुख प्रवाहित धारा है, इस संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? ऑप्शन में है यह उत्तरी प्रशांत महासागर की कुरोशियो धारा के समान है। सेकंड है यह गर्म उष्ण कटिबंधीय जल को ध्रुवीय क्षेत्रों की ओर ले जाती है। यूएसए के पूर्वी तट के पास मौसम के लिए यह धारा एक मुख्य कारक है। और चौथा ऑप्शन है गल्फ स्ट्रीम का उष्ण जल पश्चिमी प्रशांत महासागरीय तट की प्रवाल भित्तियों को बनाए रखता है। तो यहाँ विकल्प बताना है कौन सा सही नहीं है। ये आपके सामने विकल्प हैं, एक बार सोचिए, ध्यान लगाइए थोड़ा सा।
तो यहाँ आंसर है डी, डी जो है वो आंसर है यहाँ। देखिए गल्फ स्ट्रीम के बारे में बोला गया है। गल्फ स्ट्रीम जो है, पहला ऑप्शन है यह उत्तरी प्रशांत महासागर की कुरोशियो धारा के समान है। तो कुरोशियो भी एक प्रकार की गर्म जलधारा है और गल्फ स्ट्रीम भी यह गर्म जलधारा है। कुरोशियो जो है वो पूर्वी एशिया की तरफ बहती है और उत्तरी अमेरिका और पूर्वी एशिया के मध्य बहती है। जापान से निकलती हुई है सीधी उत्तरी अमेरिका की तरफ जाती है। और गल्फ स्ट्रीम जो है यह उत-, यह उत्तरी अटलांटिक महासागर में गर्म जलधारा है। इसे यूरोप का कम, गर्म कंबल भी कहा जाता है क्योंकि उत्तरी ध्रुव होने के कारण वहाँ पानी ठंडा रहता है और जब गर्म जलधारा और ठंडा, ठंडी जलधारा मिक्स होती है तो यह मछली पालन के लिए उपयुक्त स्थान होता है। और देखिए सेकंड ऑप्शन में कहा भी गया है यह गर्म उष्णकटिबंधीय जल को ध्रुवीय क्षेत्रों की ओर ले जाती है। यूएसए के पूर्वी तट के पास के मौसम के लिए यह धारा एक मुख्य कारक भी है। तो यहाँ ये तीनों सही हैं, चौथा गलत है क्योंकि गल्फ स्ट्रीम का उष्ण जल पश्चिमी प्रशांत महासागरीय तट की प्रवाल भित्तियों को बनाए रखता है, ये गलत है क्योंकि गल्फ स्ट्रीम पश्चिमी प्रशांत महासागर की तरफ बहती ही नहीं है, तो ये गलत है। देखिए अगले क्वेश्चन में पूछा गया है प्रायद्वीपीय भारत के चीनी उद्योग के बारे में निम्नलिखित में कौन सा सही नहीं है। ऑप्शन में है गन्ने का प्रति हेक्टेयर उच्च उत्पादन, सेकंड है उच्चतर सुक्रोज अंश, तीसरा है लंबाई पेराई संदलन विधि, चौथा है सॉरी तीसरा है लंबी पेराई, पेराई होती है ना तो लंबी पेराई संदलन विधि, चौथा है प्रायद्वीप में अधिकांश मिलें मुख्यतः पूर्वी तट के समीप स्थित है। सोचिए और जवाब दीजिए। तो यहाँ ऑप्शन डी सही नहीं है, ऑप्शन डी सही नहीं है। इसमें बोला गया है कि प्रायद्वीप में अधिकांश मिलें पूर्वी तट के समीप स्थित है, ऐसा नहीं है, पश्चिमी तट के समीप भी बहुत सारी मिलें स्थित हैं। अगला क्वेश्चन पूछा है रैंड या जार कहाँ की मुद्रा है। ऑप्शन में Burundi, Libya, Sudan, South Africa या दक्षिण अफ्रीका। रैंड जो है वो दक्षिण अफ्रीका की मुद्रा है।